हे गाइस नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित। स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए मेरे स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि हरियाणा के अंदर 2023 के अंदर जितनी भी यूनिवर्सिटी है बैचलर ऑफ एजुकेशन के लिए, चाहे वो MDU है, चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी है, कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी है, बाकी कोई भी यूनिवर्सिटी है, उनके एग्ज़ाम 2023 के अंदर किस महीने के अंदर होंगे और कब तक आपकी डेट शीट आएगी, ये वाला जो क्वेश्चन है कम से कम हर दिन 200 बच्चे क्या है कमेंट्स करके या व्हाट्सएप करके मुझसे पूछ रहे हैं कि सर आप प्लीज़ मुझे बताइए। और ये इस प्रकार के कमेंट्स या मैसेज पढ़ने के बाद मुझे लगा कि बच्चों को इसकी नॉलेज देना बहुत ज़रूरी है। तो गाइज आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अगर आप अपनी बीएड की तैयारी कर रहे हैं 2023 के अंदर आप अपने एग्जाम देंगे, तो हम लोगों ने BEd first year second year किसी भी यूनिवर्सिटी, MDU, CRSU, कुरुक्षेत्र, कोई भी हरियाणा की यूनिवर्सिटी है, उन सब के जो नोट्स हैं वो हिंदी और इंग्लिश मीडियम में विद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ तैयार किए हैं, विद आंसर के साथ, और बहुत ही नॉमिनल से चार्ज पर। अगर आपको लेना है तो जो नंबर नीचे शो हो रहा है 999-6060-785 पर हाई का टेक्स्ट करेंगे और इंस्टेंटली पीडीएफ आपके पास पहुंच जाएगी और आप लोगों के बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे। तो जय गाइस, चलिए हम लोग करते हैं आगे बात। गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि यहाँ पर ये समझने वाली बात है कि भाई बीएड के एग्ज़ाम की डेट शीट क्या है। देखिए बच्चा ना बहुत तरह तरह से एडमिशन लेता है, कॉलेज में भी एडमिशन ले लेता है, किसी कंसल्टेंट के थ्रू भी एडमिशन ले लेता है या किसी रिलेटिव के थ्रू भी एडमिशन ले लेता है। सारी चीज़ें होने के बाद ना बच्चों को बहुत सारी चीज़ें नहीं बताई जाती कि भाई आप लोगों के जो एग्ज़ाम है वो कब तक होंगे। यहाँ पर कुछ टेक्निकल बातें मैं आपसे क्लियर करना चाहूँगा जिससे आप लोगों को पता चलेगा कि ये बिल्कुल फैक्ट है। गाइस देखिए, मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था कि कोविड से पहले 2020 से पहले हर यूनिवर्सिटी के जो एग्ज़ाम थे, चाहे वो MDU है, CRSU है, कुरुक्षेत्र है, जून के फर्स्ट और सेकंड वीक तक स्टार्ट हो जाते थे मान के चलो, और लास्ट तक, जून के लास्ट तक क्या है, प्रैक्टिकल्स एग्जाम वगैरह सब निपट जाते थे और अगस्त के एंड तक जो है रिजल्ट बच्चों का आ जाता था। अब जो एग्ज़ाम की जो कंफ्यूजिंग है वो बच्चों में क्यों पैदा हुई, क्योंकि 2020 कोविड के बाद जो है एग्ज़ाम का जो सिलसिला था वो कम से कम 2 या 3 महीने आगे शिफ्ट हो गया। उसका रीज़न था क्योंकि 2019 के अंदर जो भी बीएड हरियाणा में एडमिशन होते थे वो सितंबर तक मैक्सिमम एडमिशन हो जाते थे, और अब क्या है अक्टूबर या नवंबर में क्या बच्चों की काउंसलिंग निकाली जाती है और दिसंबर जनवरी तक क्या है बच्चों के एडमिशन होते हैं और फरवरी तक क्या बच्चों की क्लासेस लगती है। यानी कि 3 से 4 महीने का जो गैप है वो बच्चों के पढ़ाई के अंदर आ जाता है। तो इसलिए यूनिवर्सिटी क्या है आपके एग्ज़ाम को थोड़ा सा लेट करती है। अभी काफ़ी बच्चे मुझे ये भी बोलेंगे कि सर जितनी भी यूनिवर्सिटी है उन सबने अपनी जो है टेंटेटिव जो डेट शीट है वो निकाल दी है। मैं फिर आपको बताना चाहूँगा कि टेंटेटिव डेट शीट का मतलब ये होता है कि उस डेट शीट के अंदर यूनिवर्सिटी कभी भी परिवर्तन कर सकती है बिना आपकी नॉलेज के, और आप उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते। तो टेंटेटिव क्या है, बच्चों को सिर्फ एक मोटिव दिया जाता है भाई आपके एग्जाम जब तक हो सकते हैं। अब यहाँ पर मुद्दा ये उठेगा कि सर एग्जाम क्या है बच्चों के कब तक है। देखिए गाइस, मैं आपको बताना चाहूँगा MDU, CRSU जो भी यूनिवर्सिटी कुछ दिया है, आपके जो एग्ज़ाम है वो जून में स्टार्ट हो सकते हैं या फिर मैक्सिमम जुलाई तक आपके एग्ज़ाम जा सकते हैं। जुलाई में एनी how her university के एग्ज़ाम हो जाएंगे। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर सितंबर में CRSU ने डेट शीट दी है, कुरुक्षेत्रा ने दी है। गाइज वो टेंटेटिव डेट शीट दी है, पर यहाँ पर बीएड के एग्जाम थोड़े से लेट होने का एक रीज़न और भी होता है, क्योंकि हरियाणा के अंदर कम से कम साठ हज़ार सीट से मैंने पहले भी बताया था, और साठ हज़ार जो बच्चे हैं वो अलग-अलग यूनिवर्सिटी में क्या डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं। तो अब उन बच्चों को संभालने के लिए उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी चाहिए, उनके लिए सुपरिटेंडेंट भी चाहिए, उनके लिए इन्विजिलेटर भी चाहिए और उनके लिए स्पेस भी चाहिए। तो गाइज ये वाले जो graduation B A, M A, M com, M S C जो भी है, इनकी जो स्टूडेंट की जो क्वांटिटी होती है वो बहुत कम होती है और बीएड के बच्चों की क्वांटिटी ज़्यादा होती है। तो इसीलिए हर यूनिवर्सिटी, हर वाइस चांसलर यही सोचता है कि भाई बीएड के जो एग्ज़ाम है वो थोड़ा फ्री हैंड में कराए जाए, यानी कि बच्चों को एक थोड़ा टाइम भी दिया जाए, क्योंकि बाय चांस बच्चे इस बात का ऑब्जेक्शन भी उठा सकते हैं कि हमारा जो एडमिशन है वो दिसंबर में हुआ था और आपने चार छः सात महीने के अंदर एग्जाम ही ले लिए। तो इसीलिए दोनों चीज़ों को बैलेंस करने के लिए ये चीज़ होती है। अब बच्चे यहाँ पर काफ़ी परेशान है कि सर एग्जैक्टली आप मुझे बताइए, क्योंकि उन बच्चों का कंसर्न मैं समझ सकता हूँ कि जो यूपी, बिहार, झारखंड से हैं कि सर हमारे एग्जाम कब तक है, हम स्कूल में पढ़ाते हैं, हम जॉब करते हैं और कब तक हमारे एग्जाम हो जाएंगे, क्योंकि टिकट भी हम लोगों को उस हिसाब से कराना है। तो गाइज मैं आपको बता दूं, फिर एक बात दिमाग में डाल देता हूं, यूनिवर्सिटी कोई भी है वो आपकी डेट शीट कम से कम एक वीक या मैक्सिमम पंद्रह दिन पहले क्या है अपनी साइट पर फाइनल जो डेट्स है तो उसको चस्पा करेगी, उससे पहले कोई भी फाइनल डेट शीट नहीं आ सकती। टेंटेटिव यूनिवर्सिटी कितनी बार भी निकाल सकती है, उस बात का कोई लेना देना नहीं है। मेन है कि आपकी जो फाइनल डेट शीट है वो कब तक आएगी। तो इसीलिए मैंने बोला है कि जून से लेके जुलाई तक आप लोगों के जो एग्जाम है वो हो जाएंगे। एग्जैक्टली जून, देखिए जहां तक मुझे लगता है कि MDU, CRSU सब आपकी यूनिवर्सिटी जो एग्जाम है वो जून में करा सकती हैं, पर यहाँ पर थोड़ा चेंजेस भी हो सकता है। बाई चांस कोई इंफ्रास्ट्रक्चर ना मिले, किसी चीज़ की कमी आ जाए तो उसको एक डेढ़ महीना आगे स्विच भी किया जा सकता है। तो इसीलिए आप अपना मोटा मोटा जून या जुलाई के आसपास, जुलाई में आप अपने एग्जाम को पकड़िए कि आप लोगों के जो एग्जाम है वो जुलाई में हो जाएंगे और उसके बाद आपके प्रैक्टिकल्स होंगे। प्रैक्टिकल मैंने पहले भी बताया था, पहले भी हो सकते हैं, बाद में हो सकते हैं। नाइन्टी परसेंट आपके प्रैक्टिकल आफ्टर एग्जाम होते हैं। तो गाइज ये वाला जो कंफ्यूजिंग है बच्चों के माइंड में बहुत है और हर दिन फ़ोन कॉल्स, हर दिन मैसेज आते हैं। तो मुझे लगा कि मैं दोबारा से एक बात ये क्लियर करूं कि आप लोगों के एग्जाम कब तक होंगे। किसी से पूछने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, किसी से मैसेज करने की कोई भी आवश्यकता नहीं गाइस। आप सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस कीजिए, एग्जाम तो एक दिन आपके हो जाएंगे और जितना टाइम आपको मिलेगा उतनी तैयारी आपकी होगी। तो इसीलिए बिना किसी टेंशन के, बिना किसी डरे हुए आप अपनी स्टडी पे फोकस करो ताकि टाइम रहते सारी की सारी जो है इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंच जाए। और आपको कहीं से इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी फिर भी मैं और हमारा चैनल पूरी टीम आपकी मदद करेंगे कि कब आपकी डेट शीट आ सकती है। तो गाइज उम्मीद करूंगा कि इस वीडियो से कुछ हिंट आपको मिला होगा। बाकी और जो अपडेट इसके ऊपर आता है वो डेफिनेटली मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो कैसा लगा है प्लीज इसके लिए लाइक शेयर एंड कमेंट, और मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो till then bye take care guys, मुस्कुराते रहना। Thank you so much.